व्याख्यान उनचास, लेक्चर 49 और आज हम बात करेंगे रेखीय परावैद्युत अर्थात डाइइलेक्ट्रिक एवं चुंबकीय, ये भी रेखीय हैं, चुंबकीय पदार्थों में मैक्सवेल के समीकरण एवं इन पदार्थों का अपवर्तनांक। तो अभी तक हमने निर्वात में मैक्सवेल के समीकरण का अध्ययन करा और निर्वात में ये समीकरण होते हैं डाइवर्जेंस ऑफ़ ई बराबर rho upon epsilon zero, curl of E बराबर minus d B d t, divergence of B बराबर शून्य और कर्ल ऑफ़ बी बराबर mu naught J plus mu zero epsilon zero d E d t. अब यदि हम किसी माध्यम में हों, आपको ध्यान होगा कि हमने वहाँ पर एक विद्युत विस्थापन D और अतिरिक्त क्षेत्र H, इनको लेकर ये इक्वेशन है, ये समीकरण लिखे थे और इनका संबंध था रो फ्री से या जे फ्री से। तो पूरे के पूरे मैक्सवेल्स के समीकरण भी जब हम किसी माध्यम में लिखते हैं तो इन्हीं को प्रयोग में लाते हुए लिखते हैं। तो अब किसी पदार्थ में हमें हो जाएगा जो डाइवर्जेंस ऑफ डी ये बराबर हो जाएगा रो फ्री। कर्ल तो का समीकरण वही रहता है, डाइवर्जेंस ऑफ बी का समीकरण वही रहता है, और जो विस्थापन धारा वाला समीकरण है वह इस अतिरिक्त क्षेत्र के को प्रयोग में लाते हुए लिखा जाता है और इसका होता है मान J free plus partial D बटे पार्शियल टी। यह आपके लिए अभ्यास के रूप में छोड़ रहा हूं कि चौथी समीकरण जो कि कर्ल ऑफ एच बराबर J free plus divergence of D बटा टी है, यह सही है। आप सुनिश्चित करें। तो ये आप करेंगे। और जैसा कि हमने जब निर्वात में तरंगों की बात करी थी बिना स्रोत के, तो यहाँ पर भी यदि कोई स्रोत ना हो तो मैक्सवेल के जो समीकरण है वह हो जाएंगे डाइवर्जेंस ऑफ डी बराबर शून्य, कर्ल ऑफ ई बराबर minus D B D T, divergence of B बराबर शून्य और कर्ल ऑफ एच बराबर पार्शियल डी बटा पार्शियल टी। तो ये चार हमारे पास समीकरण मैक्सवेल के हैं। तो माध्यम में मैक्सवेल के समीकरण हैं डाइवर्जेंस ऑफ डी बराबर शून्य, कर्ल ऑफ ई बराबर minus D B D T, divergence of B बराबर शून्य तथा कर्ल ऑफ एच बराबर partial derivative of D with respect to T. तो अब यदि हम रेखीय विद्युत चुंबकीय माध्यम की बात करें तो D बराबर होगा अपसलॉन ई और H बराबर होगा B बटा म्यू। तो ये समीकरण हो जाएँगे डाइवर्जेंस ऑफ़ E बराबर शून्य, कर्ल ऑफ़ E बराबर minus d B d t, divergence of B बराबर शून्य और कर्ल ऑफ़ बी बराबर mu epsilon d E d t. तो केवल जो अंतर आ रहा है निर्वात में मैक्सवेल के समीकरण से, वह ये म्यू ई वाले पद में आ रहा है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि मैक्सवेल के निर्वात में समीकरणों से यहाँ केवल एक अंतर है और वह है कि म्यू ज़ीरो अपसलॉन ज़ीरो की जगह म्यू अपसलॉन लिखा गया है। तो बाकी पूरी गणित उसी प्रकार होगी जैसे कि हमने निर्वात में मैक्सवेल इक्वेशंस के लिए करी थी। विशेष तौर पर अब यदि हम माध्यम में तरंग समीकरण लिखें तो ये होंगे del square E minus mu epsilon d two E बटे डी टी स्क्वायर बराबर शून्य और del square B minus mu epsilon d two B बटे डी टी स्क्वायर बराबर शून्य। तो अब यदि हम एक्स दिशा में तरंगों के चलने पर ये समीकरण हो जाएँगे। D two E by d x square minus mu epsilon d two E by d t square बराबर शून्य और डी टू बी बटे d x square minus mu epsilon d two B d t square बराबर शून्य। तो इससे यह विदित है कि माध्यम में तरंगों की गति बराबर होगी one upon square root of mu epsilon. तो ये तो ऐसा हो जाएगा और यदि हम c बटा v लें, इसको हम v द्वारा लिख देते हैं, जहाँ c निर्वात में प्रकाश का वेग है तो इसका मान हो जाएगा म्यू अपसिलॉन बटे म्यू ज़ीरो अपसिलॉन ज़ीरो, और ये जो है तरंगों का अपवर्तनांक होगा। आपने अपवर्तनांक प्रकाशिकी में देखा होगा, लेकिन चूँकि हम ये दिखा चुके हैं कि प्रकाश और विद्युत चुंबकीय तरंगें एक ही हैं, तो अपवर्तनांक को अब हम एक विद्युत चुंबकीय पदार्थों के जो गुण होते हैं उनसे इनका संबंध जोड़ सकते हैं इन समीकरणों द्वारा। तो पुनः मैं लिखना चाहूँगा एक दिशा में चलने वाली तरंगों के समीकरण। तथा d two B by d x square minus mu epsilon d two B बटे डी टी स्क्वायर बराबर शून्य। और अब मैं चाहूँगा अभ्यास के रूप में कि E बराबर कुछ E zero sine k x minus omega t plus phi तथा B बराबर B zero sine k x minus omega t plus phi लेते हुए यह दिखाएँ कि v बराबर one over square root of mu epsilon बराबर ओमेगा बटे के। ये वही संबंध है जो हमने निर्वात में समतल एकल आवृत्ति वाली तरंगों के लिए निकाला था। तो ये भी एकल आवृत्ति की समतल तरंगें हैं। तो ये ये तरंगें भी एकल आवृत्ति न्यू बराबर ओमेगा बटे टू पाई की समतल तरंगें हैं। तो अभ्यास के तौर पर आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ। अब यदि माने कि माध्यम या पदार्थ जिसमें हम ये तरंगें चला रहे हैं चुंबकीय ना हो, इसका अर्थ यह होगा कि इसका जो म्यू है वह निर्वात के म्यू के बराबर ही हो, तो म्यू बराबर म्यू ज़ीरो हो। तो ऐसे पदार्थ होंगे जैसे शीशा, पानी, कोई तेल या ग्लिसरीन, इस पदार्थ के पदार्थ, इस पदार्थ के इस, इस तरह के पदार्थ जिसका कोई चुंबकीय गुण ना हो, तो इनमें n बराबर हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ अपसिलॉन बटे अपसिलॉन ज़ीरो, अर्थात स्क्वायर रूट ऑफ के, अर्थात square root of one plus chi e, जहाँ के जो है पदार्थ का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। तो हमने निकाला कि यदि एक डाइलेक्ट्रिक चुंबकीय ना हो तो, और ज़्यादातर प्रकाशिकी में आप इसी तरह के पदार्थों से वास्ता रखते हैं, तो n बराबर स्क्वायर रूट ऑफ के और के इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। तो इस प्रकार विद्युत चुंबकीय सिद्धांतों द्वारा एक पदार्थ के डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का संबंध इसके प्रकाशीय गुण अर्थात अपवर्तनांक से जोड़ा जाता है। और यही जो विद्युत चुंबकीय सिद्धांत हैं, इनकी सुंदरता है कि ये विद्युत चुंबकीय सिद्धांतों से पूरा पूरा प्रकाशिकी का जो भी व्याख्या करनी हो वह कर सकते हैं इनसे। तो अब हम माध्यम में विद्युत चुंबकीय तरंगों द्वारा ऊर्जा के संचार की बात करेंगे, क्योंकि जहाँ विद्युत चुंबकीय क्षेत्र हैं तो पॉइंटिंग वेक्टर द्वारा ये ऊर्जा का संचार भी करते हैं। तो सबसे पहले हम ये दिखाएँगे कि यदि हम एक समतल एकल आवृत्ति की तरंग लें जिसमें E बराबर E zero sine k x minus omega t हो, मैं फाई को छोड़ दे रहा हूँ, मान लेते हैं वो शून्य है, और B बराबर B zero sine k x minus omega t हो, तो हम पहले ही दिखा चुके हैं कि इसका जो प्रकाश की गति इसमें होगी या इन तरंगों की जो गति होगी वह बराबर square root of mu epsilon होगी और ये ओमेगा बटा के होगी। साथ में अब ठीक उसी प्रकार से जैसा कि हमने निर्वात में इन समीकरणों द्वारा दिखाया गया था, वही संबंध यहाँ पर भी रहेंगे और हम दिखा सकते हैं कि बी ज़ीरो का मान ई ज़ीरो से इस प्रकार से संबंधित होगा। निर्वात में यह बी ज़ीरो बराबर ई ज़ीरो बटा सी था, जहाँ सी की निर्वात में प्रकाश की गति है। अब इसकी जगह वी आ जाएगा, जहाँ वी जो है इस माध्यम में इसकी गति है। और इसी प्रकार यदि हम ऊर्जा के संचार की बात करेंगे तो वह आ जाएगा S बराबर one upon mu, mu zero नहीं म्यू ई क्रॉस बी, और कभी-कभी इसको हम ई क्रॉस एच भी लिख देते हैं। अब थोड़ा सा इस पर और चर्चा करते हैं। तो एस का मान हो जाएगा ई एच या ई बी बटा म्यू। और अब हम यदि समतल एकल आवृत्ति की तरंगें लें तो इसमें हमें मिलेगा पहले ऊर्जा का घनत्व और पुनः हम इसका समय के ऊपर औसत लेंगे तो ये बराबर आ जाएगा समय के ऊपर औसत one half E dot D, जो कि ऊर्जा का घनत्व होता है, विद्युत क्षेत्र की ऊर्जा का घनत्व होता है इस माध्यम में, plus one half B dot H. और मैं ये बहुत व्यापक तरीके से इन गणनाओं को नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये ठीक उसी प्रकार है जैसे कि निर्वात में, तो ये मैं अपेक्षा करूँगा कि आप इनको करते रहेंगे। और ये बराबर आ जाता है one half epsilon E zero square का समय के साथ एवरेज, तो यहाँ पर एक साइन स्क्वायर समय के साथ बदलने वाला टर्म भी आएगा। इसी प्रकार plus one half B zero square upon mu, पुनः एक साइन स्क्वायर पद आएगा और उसका समय के साथ एवरेज। ये साइन स्क्वायर को मैं उसके आगे के एक्स माइनस ओमेगा टी होगा, उसको मैंने नहीं लिखा है क्योंकि अब आप समझ ही रहे होंगे क्या है। तो ये बराबर आ जाएगा one fourth epsilon E zero square plus one fourth B zero square over mu. और अब यदि मैं प्रयोग में लाऊं, क्योंकि बी ज़ीरो बराबर है ई ज़ीरो बटा वी बराबर square root of mu epsilon E zero, तो इसका अर्थ यह होगा कि ये ऊर्जा का घनत्व जिसको हम यू लिख रहे थे बराबर पुनः हो जाएगा one half epsilon E zero square. निर्वात में आप ध्यान दें कि इसका मान था one half epsilon zero E zero square. ये इसमें चुंबकीय ऊर्जा भी है और विद्युत ऊर्जा भी है। और यदि अब मैं एस का मान निकालूं तो ये बराबर आ जाएगा वी गुणा यू, यानी कि one half epsilon E zero square V. और यदि आप ध्यान दें निर्वात में ही क्या था, ये था one half epsilon zero E zero square C. तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी आता है, केवल अब जो है ऊर्जा घनत्व है वह वी गति से चल रहा है, तो इसका मान इस प्रकार से आ जाता है। तो ये तो बात हो गई संबंधों में ई के, बी के और ये जो ऊर्जा का घनत्व है तथा ऊर्जा का जो प्रवाह है उसके बारे में। एक विशेष बात यह है कि माध्यम में विद्युत चुंबकीय क्षेत्र के संवेग की कोई सटीक परिभाषा नहीं है। वह इसलिए क्योंकि माध्यम में कुछ संवेग की अदला बदली माध्यम से हो सकती है, तो इसकी कोई सटीक, इसमें दो परिभाषाएँ दी जाती हैं जिसके बारे में आप विभिन्न पेपरों में पढ़ सकते हैं। कुछ लोग कोशिश करते हैं कि क्या इन, इनको किसी तरीके से ऐसी व्याख्या दे दी जाए कि एक जो माध्यम का संवेग है और विद्युत चुंबकीय संवेग है उनको अलग-अलग कर लिया जाए, लेकिन इसमें कोई एक मत नहीं है, तो इसलिए कोई सटीक परिभाषा नहीं है। इसी के साथ मैं इस व्याख्यान का सारांश देना चाहूँगा, और वह यह है कि हमने माध्यम जो कि रेखीय है, मैक्सवेल के समीकरण लिखे और इनसे हमने माध्यम में एकल आवृत्ति के समतल तरंगों का अध्ययन करा, जिसमें हमने पाया कि यहाँ पर भी जो आयाम हैं विद्युत चुंबकीय क्षेत्रों के, वे इस प्रकार से संबंधित हैं। जो u है वह one half epsilon E zero square है और जो एवरेज s है वह u average u के बराबर है। और संवेग की कोई सटीक परिभाषा नहीं है। और ये समीकरण लिखने का एक कारण यह था कि हम इनका प्रयोग करके अब किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर किस प्रकार इन तरंगों का परावर्तन और अपवर्तन होता है या किस तरह से उनका पारगमन होता है, उसका अध्ययन करेंगे, जो हम अगले व्याख्यान के लिए छोड़ते हैं। Thank you.